अगर आपने आउटलेंट टुडियल नहीं देखा है यानि कि पार्ट वन नहीं देखा है तो प्लीज जाके देखें डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा और यहां पर मैं शेडिंग के लिए यूज करने वाला हूं डॉम्स का पेंसिल जो कि 40 रुपीज में आ ज यूज कर सकते हो वह यहां पर शेडिंग करने के लिए में एक ही मेठट का यूज करता हूं हमेशा वह है लाइट टु डार्क याईनि कि आपको लाइट से लेके डार्क तक जाना है तो यहां पर मैं यूज कर रहा हूं टूबी और शिक्स भी पहले मैं बेश शेड करूँ कि और थोड़ा सा डार्क होने की ज़रूरत है इस जगह पे पर्टिकुलर एरियास में तो मैं यहां पर 6B का ही इस्तमाल भी कर लूँगा सो मैं यहां पर आइस के लिए darker shades को यूज़ कर रहा हूँ तो पहले मैं 4B यूज़ कर रहा था फिर उसके बाद मुझे लगा कि यहां पर और थोड़ा dark होने की ज़रूरत है तो मैं उसके बाद 6B यूज़ करने लगा तो मैं यहां पर इमें face और nose में सबसे पहले 2B pencil को यूज़ करूँगा फिर मैं जहां जहां लगता है कि यहां पर डार्क होना चाहिए तो वहां पर मैं 4B pencil का यूज़ करूँगा और फिर उसके बाद बहुत ज्यादा darker areas जहां जहां पर रहा है वहां पर मैं 6B pencil का यूज करूंगा आप दो से तीन बर भी 6B pencil का यूज़ कर सकते हो डारकर शेट को देने के लिए सो आइस के यहां पर थोड़ा सा डारकर शेट्स हैं तो इसलिए मैं 6B से युसे शेट कर रहा हूं फिर उसे ब्रश से ब्लेंड कर दे रहा हूं कि रेफरेंस पोटो में राइट साइड वाले नोज एरिया में थोड़ा सा डारकर शेट्स है तो आप देख सकते हैं कि मैं यहां पर 6B pencil का इस्तमाल कर रहा हूं राकर शेट्स को देने के लिए क्या हूं पर के देख वाले यहां पर लाइट्स को देख सकते हैं यहां पर मुश्टाचे और बीर्ड के लिए भी पहले बेजिक शेट करूंगा टूबी पैंसिल से या तो आप फोर भी पैंसिल भी उसकर सकते हो फिर उसके बाद आप और थोड़ा डारकर शेट से पहले शेट कर लें और उसे ब्लेंड कर लें उसके बाद आप सोटे-चोट अधियर के हेर्ड जो है और ड्रो कर सकते हो इससे आपका जो बियर्ड है और मुश्टाचे है वह और भी ज्यादा रियलिटिक लुक लगएगा से जैसे कि आप देख सकते हो कि मैंने यहां पर पहले बेजिक शेट किया टूबी पैंसिल से फिर उसकी बद मैं यहां पर शी झाल कि यह पर मैं माउत के ख लिए भी सेम मैंधर का यूज करूंगा फिरु है। आप यहां पर और नीचे भी शेट करसकते हो सबसे पहले लेकिन मैंने यहां पर पहले सबसे डार्कर एरिया को दे दिया है 6B से फिर उसके बद मैं 2B से हलका शेट करूंगा फिर उसके बद डार्कर-डार करते मैं 4B और 6B पर जाओंगा सब से पहले बेस शेडिद के 및 लिए 2 Extra चिले फिर उसके बाद capture शेड्ट के लिए 4 ले इन। और ररकर शेड्स के लिए 6ी और हाईलेड्स के में में अधार का एक दम लाश्ट में ॥्菁 आ. पर हैसी थे पसूल परफिलिद सब किया तो सद होगbourg 허का है कभी यूज कर सकते हो ब्रेफरेंस फोटो में जीश असे चिजए सब्सक्राइस को चो हूँ देना है और आप तो और भी जढ़ाधा रियरेक्शें में उसी डियरेक्शन में श्रोक को दे रहा हूं और फिर उसके बार थोड़ा रियलिस्टिक लुक पाने केलिए मैं इसे blend भी कर रहा हूं te तो यहां पर में हैड्स में और डारकर शेट्स पाने के लिए मैं वापस से 6 भी पैंसल को चला रहा हूं आप चाहे तो ऐसी भी रहना देजिए या फिर आप 8 भी या फिर 10 भी पैंसल कभी इस्तमाल कर सकते हो तो यहां पर मैं नेक के लिए भी सेम मैंतर का यूज़ करूंग तो यहां पर आपको 6 भी पैंसल का यूज़ करना है और मैं यहां पर टाई के लिए इस्तमाल कर रहा हूं 6 भी पैंसल क्यूंकि टाई एक दम ब्लैक कलर का है तो मैंने इसको थोड़ा हाइलेट देनी की भी कोशिश की है यहां पर मैं कोट के लिए यूज़ कर हूँ टूबी पैंसिल तो पहले मैं पैस डेता हूं टूबी पैंसल से है फिट जहां-जहां के शैडॉट रेयास है तो मैं फोट भी पैंसल से यूज़ करूंग जहां जहां कि यहां पर मैं हाइलेट्स को देने के लिए अब सारा में एक नवी रेजर का यूज कर रहा हूं वैसे तो हमें हाइलेट्स देनी की ज़रोथ है नहीं बट फिर भी में यहां पर और रियलिस्टिक लूप पाने के लिए में हाइलेट्स दे रहा हूं तो यहां पर हमारा ड्राइंग जो है कंप्लीट हो चुका है तो आप हमें बताएं कमेंट सेक्षन में क्या आपको यह वीडियो कैसा लगा अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज इसे लाइक कर देना और आपने फ्रेंड्स और फैमिली मेंबर्स को साथ शेयर कर रहा है और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में थैंक्यू फॉर वाचिंग